हेलो एवरीवन, आज का ये वीडियो आपके English Grammar के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हम लोग 25 ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं जैसे कि एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। अब ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ना, ये क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं तो आपको ये क्वेश्चंस देखने चाहिए क्योंकि इससे आपको पता लगेगा कि एग्जाम के अंदर किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं और आपको उनको किस तरीके से सॉल्व करना है। अब जैसे कि मैं बोलता हूँ ना, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे तो बच्चे जाकर के इससे एज it is ढूंढेंगे, अरे भाई इतना भी कोई गधा होता है क्या भाई, बताओ एक बार। कि मैंने आपको कहा है कि इसके जैसे क्वेश्चन आएंगे, जैसे कि अभी मैं इसमें ट्रिक बता रहा हूं, ये आपके पास में है प्रेजेंट टेंस है, तो अब जरूरी थोड़ी कि भाई ऐसे ही आएगा एग्जाम के अंदर, फ्यूचर टेंस आ जाएगा, लेकिन आपको एप्लीकेशन अगर उसकी समझ में आ गई तो आप आसानी से उसे कर सकते हो। तो इसीलिए ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखना। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है हमारा फिल इन द ब्लैंक वाला है। तो इसमें जो पूछा गया है, ये सेंटेंस गिवन है, इसमें फिल इन द ब्लैंक करना है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए, चलो इसमें दिया गया है कि the treasurer and the secretary left from the bank. अब इसमें A B C D option कौन सा करेक्ट है ये आप लोग बताइएगा, क्योंकि पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए। सेंटेंस हमारा ये है कि the treasurer and the secretary left from the bank. तो अब यहां पर आपको क्या करना होगा, कैसे करना होगा, मैं आपको बताता हूं। तो यहां पर ध्यान से देखो, जब कभी भी ऐसा आता है जहां पर कि आपको हेल्पिंग वर्ब का अगर क्वेश्चन आता है तो उसमें आप ध्यान रहे कि आपका जैसे कि हैज हो गया, या फिर उसी के साथ में इज हो गया, या फिर उसके साथ में हो गया वॉज हो गया। तो ये सब जो होते हैं ये किसके लिए होते हैं, ये होते हैं सिंगुलर के लिए, और इसके अलावा बाकी के किसके लिए रहेंगे, प्लूरल के लिए। तो सबसे पहले आइडेंटिफाई करो कि सब्जेक्ट कैसा है। तो यहां पर सब्जेक्ट देखो, एक है ट्रीजर और एक है सेक्रेटरी, तो ये इंडिविजुअल है, लेकिन ये दोनों ही सब्जेक्ट है, जिस वजह से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लूरल। तो प्लूरल होने की वजह से जो इसका आंसर होगा ए ऑप्शन एकदम से करेक्ट रहेगा। ठीक है, इस तरीके से आपको एग्जाम के अंदर सोचना है। और अगर वहीं पर ही इसमें एक ट्विस्ट हो जाता है कि एंड की जगह पर अगर और हो जाता तो इस केस के अंदर क्या होता कि यहां पर आपको जो यूज में लेना था, नोट डाउन कर लेना कि अगर एंड की जगह पर और होता, मतलब कि दो चॉइसेस होती, तो इंडिविजुअल सब्जेक्ट होते हैं, इंडिविजुअल सब्जेक्ट होने की वजह से क्या होता, यहां पे हैज इसका आंसर होता। ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद में अगला क्वेश्चन आता है। अगला क्वेश्चन है कि fill in the blank by the correct form of verb. Verb से रिलेटेड क्वेश्चन सीधे आएंगे। तो इसमें सबसे पहला काम क्या रहेगा, हमें टेंस को आइडेंटिफाई करना है। तो अब जैसे कि जो सेंटेंस हमें गिवन है वो ये है कि the school is organise an educational tour to Kashmir in summer break. तो अब आपको सबसे पहले देखना होगा कि इसमें टेंस कौन सा है। तो इसमें टेंस आपको मिलेगा कि भैया ये तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस है। अब ये कैसे पता लगा आपको, तो मैं आपको बताता हूं। जैसे कि स्कूल ऑर्गेनाइज कर रही है टूर को, मतलब कि अभी हो रहा है, तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो गया। तो अब इसमें कौन सी वर्ब आएगी, तो स्कूल है, स्कूल के लिए क्या यूज में लेंगे, is use में लिया जाएगा। ठीक है, फिर उसके बाद में ऑर्गेनाइज है, तो इसके साथ में प्रेजेंट कंटिन्यूअस में कौन सी होती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी होता है। तो यहां पर इसका आंसर हो जाएगा ऑर्गेनाइजिंग। ठीक है, ऑर्गेनाइजिंग हो गया इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, इस तरीके से आपको एग्जाम के अंदर सोचना है। अब आता है क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है ना, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, ध्यान से समझना क्योंकि एग्जाम के अंदर कंफ्यूज हो सकते हो। तो इसमें कन्वर्जेशन दिया हुआ है टूरिस्ट और गाइड के बीच में।
टूरिस्ट बोलता है कि where is the exhibit section of the fort, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा है, इसका आंसर गाइड ने दिया है कि in the far corner on the second floor. तो अब आपको इसका कन्वर्जन किस तरीके से लिखना है, जैसे कि the tourist asked the guide where the exhibition section of the fort to which the guide replied, ठीक है। अब आप आंसर इसका किस तरीके से लिखोगे, रिप्लाइड दैट, फिर उसके बाद में in the far corner of the second floor. अगर आपने इस तरीके से यही आंसर सोच रहे हो तो आप यहां पे गलत हो। अब मैं आपको बताता हूं क्यों, क्योंकि देखो अगर किसी भी क्वेश्चन के अंदर कोई हेल्पिंग वर्ब जो है वो मिसिंग है, इसमें कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं दिख रही आपको इस सेंटेंस में, तो आपको खुद से हेल्पिंग वर्ब इंक्लूड करनी होगी। प्लस ऑफ अगर कोई आंसर है, ठीक है, अगर ये बात किसी आंसर की है तो उसमें आपको अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशंस भी यूज में लेनी होंगी। अब आप ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली इसी को ही लिख दोगे, आपको प्रीपोजिशंस हेल्पिंग वर्ब को यूज में लेकर के लिखना है। और ये जो आंसर्स होते हैं उसके लिए अलग होता है, क्वेश्चंस के लिए अलग होता है, दोनों क्वेश्चन है, ये आंसर वाला क्वेश्चन है और एक है हमारे पास में क्वेश्चन वाला क्वेश्चन, तो ध्यान से रहे। तो अब हम इसका आंसर क्या लिखेंगे, इसका आंसर जो हमारे पास में रहेगा कि रिप्लाइड दैट इट, ठीक है, इट आएगा क्योंकि हम आंसर दे रहे हैं, तो इट वॉज ये होगी इसके helping verb in the far corner, ठीक है। फिर उसके बाद में आप ये सेंटेंस इसमें यहां से कॉपी करके इसमें लिख सकते हो, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रहे कि इट यहां पे इसमें यूज लिया गया है क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, एक डायरेक्शन दे रहे हैं। तो डायरेक्शनल जो प्रीपोजिशन है ये कौन सा है, ये है डायरेक्शनल प्रीपोजिशन है, जिस वजह से इसको यहाँ पे हमने यूज में लिया है। फिर उसके बाद में वॉज इसके साथ में है एक हेल्पिंग वर्ब जो कि पास्ट के अंदर हम लोग यूज में लेते हैं, इसीलिए ध्यान रहे क्योंकि एग्जाम में गलतियां होती हैं, यही छोटी छोटी गलतियां होती है जो कि एग्जामिनर को पता होती है कि स्टूडेंट सीधा आंसर दे देंगे, लेकिन आपको गलती ये नहीं करनी है, ठीक है। फिर उसके बाद में अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन में फिल इन द ब्लैंक है कि अब आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना, तो ध्यान से सुना। वो ये है कि the coach hoped that in the absence the team would, A B C D में से कौन सा ऑप्शन रहेगा विद द प्रैक्टिस। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन है। अगर आपने क्वेश्चन कर लिया और जिस जिसका आंसर सही होगा तो भैया ग्रामर के अंदर तुम्हारा एक नंबर पक्का है, क्योंकि तुम अब इसको समझ चुके हो। देखते हैं कौन कौन स्टूडेंट इसका आंसर कर पाता है। फिर उसके बाद में अगला जो क्वेश्चन आता है वो आता है एरर करेक्शन से क्वेश्चन है। तो अगर आपने एरर करेक्शन वाला वीडियो नहीं देखा, unseen passage वाला नहीं देखा, letter writing वाला नहीं देखा, अगर इंग्लिश से रिलेटेड कोई भी वीडियो देखना है तो आपको सारे वीडियोज मिल जाएंगे एग्जाम के अंदर, बस उन्हीं को ही देखकर चले जाओ, अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। तो अब इसमें कहा गया है कि आपको ये जो सेंटेंस गिवन है इसमें से एरर और करेक्शन निकालना है। जैसे कि the children cheers loudly when their captain scored the winning goal, कि भैया वो जो बच्चे थे ना वो बहुत ज्यादा खुश हुए थे। तो अब आप देखिए यहां पर सबसे फर्स्ट जो काम होता है हमारा आइडेंटिफाई करना होता है कि कौन सा टेंस है। तो जब आप इसे रीड करेंगे तो आपको पता लगेगा कि उसने गोल स्कोर कर चुका है। तो यहां पर कौन सा टेंस है, यहां पर जो टेंस है हमारे पास में वो है पास्ट टेंस, ठीक है। तो पास्ट टेंस के अकॉर्डिंग सबसे पहला काम होता है वर्ब को चेक करना। तो यहां पर देखेंगे द चिल्ड्रन चीयर्स, तो अब यहां पर ये है चीयर्स है इसके अंदर वर्ब, तो ये कौन सी फॉर्म है, ये है भाई वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो यहां पे कौन सी आनी चाहिए, पास्ट के अंदर आनी चाहिए वर्ब की सेकंड फॉर्म। तो क्या एरर हो गया, चीयर्स इसका एरर हो गया, करेक्शन हो गया इसका चीयर्ड, तो इसीलिए ए ऑप्शन इसमें एकदम से करेक्ट हो गया। तो अब इसके बाद में आता है question number six. Question number six के अंदर आपको दिया गया complete the given narrative by fill in the blank. अब इसमें कहा गया कि the teacher is hoping to put off, put up, put down या फिर put on an art exhibition before the year ends. तो अब यहां पर ये जितने भी प्रीपोजिशंस हैं इनमें आप ध्यान से देखो, जैसे कि ये जो पुट ऑफ है इसको हम लोग कहां पर यूज में लेते हैं, जब भी हमें कोई भी चीज पोस्टपोन करनी होती है कि नहीं भाई put off on that day, ठीक है, कि जिस भी चीज को हमें आ, मतलब कि करना नहीं है उसको आगे टालना है, उसके इसके अंदर आप याद रखेंगे। और वहीं पर ये जो पुट अप है ये किसी भी चीज को जैसे कि इंस्टॉल करने के लिए इसको यूज में लिया जाता है। इसका एग्जाम्पल है कि पुटिंग अप द पोस्टर्स. तो ये क्या है कि यहां पर क्या कर रहे हो, पोस्टर को रख रहे हो या मतलब कि पोस्टर को लगा रहे हो, तो इस केस के अंदर क्या होता है कि हम पुट अप करते हैं और उसी को ही उतारने के लिए हम लोग पुट डाउन करते हैं। अब एक बार इस क्वेश्चन को फिर से पढ़ो तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। The teacher is hoping to an art exhibition before the end of the year. यहां पर क्या किया जा रहा है, पोस्टपोन नहीं किया जा रहा, उसको बोला जा रहा है कि पहले लाओ, तो पोस्टपोन के लिए हम लोग पुट ऑफ करते हैं, तो इसलिए डी ऑप्शन इसका एकदम से करेक्ट हो जाएगा क्योंकि हम लोग उस इवेंट को जल्दी करवाना चाहते हैं, तो इसीलिए यहां पर हम लोग पुट ऑन इसमें यूज में लेंगे। फिर उसके बाद में आता है अगला क्वेश्चन। इसमें कहा गया है आपको Reported Speech गिवन है, किसके बीच में, लता के बीच में और उषा के बीच में कन्वर्जन है। इसमें कहा गया है कि what activity did you enjoy the most in the summer camp. तो उसका उसने रिप्लाई दिया, जैसे कि आंसर वाला क्वेश्चन है तो आप इसमें ध्यान रखेंगे, वो ये है कि I enjoyed the art and craft classes. तो अब आप इसका आंसर लिखेंगे कि Lata asked Usha what activity did she enjoy the most in the summer camp, तो उषा रिप्लाइड that. तो इसका जो कन्वर्जन है उसमें सबसे पहला काम आता है कि कौन सा टेंस इसमें यूज में लिया जा रहा है, तो आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि यहां पर है कि I enjoyed the art and craft classes. तो यहां पर आप देखेंगे कि कौन सा टेंस है, पास्ट टेंस है। अगर ये पास्ट टेंस होता है तो इसे हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, इसे बच्चे क्या करते हैं कि पास्ट होता है तो उसको प्रेजेंट में कर देते हैं, फ्यूचर में कर देते नहीं, पास्ट को किसमें कन्वर्ट किया जाता है, वो किया जाता है पास्ट परफेक्ट में, ठीक है, पास्ट परफेक्ट में इसका कन्वर्जन होगा। तो पास्ट परफेक्ट में कन्वर्जन होगा। अब इसके अकॉर्डिंग इसका आंसर क्या होना चाहिए कि उषा रिप्लाइड दैट शी, अब आनी चाहिए हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब कौन सी आएगी, पास्ट परफेक्ट है, तो पास्ट परफेक्ट के अंदर आपको हेड को इंक्लूड करना होगा। She had enjoyed the art and craft classes, बस ये खत्म बात, इतना सही। इसको एज इट इज इसके बाद में कॉपी कर देना, इसमें आई नहीं आएगा, वो आएगा कि she had enjoyed the art and craft classes, इस तरीके से आपको लिखना है। फिर उसके बाद में आता है अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि identify the error. Error correction वाले क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आएंगे एग्जाम में, तो उनके लिए प्रिपेयर रहना। तो अब इसमें कहा गया है कि आइडेंटिफाई द एरर, तो इसमें कहा गया कि the orchestra performed on the central stage in front of the huge audience. तो अब सबसे पहला काम क्या मैं बोला था, मैंने मैंने ये बोला था कि सबसे पहले टेंस आइडेंटिफाई करोगे तो आपको पता लगेगा कि यहां पर कौन सा टेंस है, वो है पास्ट टेंस, ठीक है। अब पास्ट टेंस के अकॉर्डिंग सबसे पहले वर्ब चेक करेंगे। वर्ब क्या है, वो है परफॉर्म्ड, एकदम से सही है, सेकंड फॉर्म है। फिर उसके बाद में हम लोग प्रीपोजिशंस देखते हैं, हेल्पिंग वर्ब देखते हैं। तो हेल्पिंग वर्ब यहां पे है नहीं तो प्रीपोजिशंस में जाते हैं। तो सबसे पहली जो प्रीपोजिशन हमें दिख रही है वो दिख रही है ऑन। अब ऑन क्या इस जगह पे सही है, क्योंकि यहां पर बात करी जा रही है ऑन द सेंट्रल थिएटर. अब सेंट्रल थिएटर क्या है, एक है ये लोकेशन, ठीक है। अब ये लोकेशन है तो लोकेशन के लिए क्या ऑन यूज में लेते हैं? नहीं, लोकेशन के लिए यूज में लिया जाता है एट या फिर इन, ठीक है। अगर लोकेशन में हो रहा है तो इन होता है, या लोकेशन पे हो रहा है तो एट होता है। तो इस केस के अंदर दोनों ही आंसर सही होंगे, तो इसीलिए इसका जो एरर हो गया वो क्या हो गया? ऑन, और उसका करेक्शन क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा एट या फिर इन। फिर इसके बाद में आता है अगला question, question number ninth. Question number ninth में कहा गया है कि Bella shared some information about her visit to her grandmother with, तो इसके बाद में बोला गया कि रिपोर्ट द क्वेश्चन। अब जो मैंने बोला था ना कि आपको Reported Speech में क्वेश्चंस वाले करवाऊंगा, तो वो ये वाला क्वेश्चन है। अब इसमें कहा गया है कि is your grandmother feeling better now. तो अब ये कौन सा टेंस है? ये जो टेंस है हमारे पास में, ये है आपके पास में एक प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस, ठीक है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है। तो अब आपको इसको कन्वर्जन करना है, तो कन्वर्जन करना बड़ा ही सिंपल होगा। अब आप इसका आंसर किस तरीके से लिखोगे? यहाँ पर एक क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन का आंसर आप लोग इस तरीके से लिखोगे कि जो मनाली है ना, मनाली ने क्या किया था, मनाली ने पूछा था, तो इसलिए इसके लिए आ जाएगा आस्क्ड। फिर उसके बाद में यहाँ पर सबसे पहले मैंने क्या बोला था कि आपको प्रीपोजिशंस यूज में लेनी है, या फिर जो भी आपको जैसे कि सेंटेंस है उसके अकॉर्डिंग यूज में लेना है। तो मनाली आस्क्ड that. अब आएगी यहाँ पर प्रीपोजिशन, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको ध्यान रहे कि क्वेश्चन में इफ यूज में लेते हैं, वेदर यूज में लेते हैं, तो यहाँ पे हम लोग यूज में लेंगे वो लेंगे इफ। अब ये करने के बाद में आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि इसके अंदर सब्जेक्ट कौन सा है। तो इसके अंदर सब्जेक्ट जो है वो है योर, तो योर को किसमें कन्वर्ट करोगे, ग्रैंड मदर के लिए बात करी जा रही है, तो इसके लिए आ जाएगा कि इफ हर, ठीक है, हर ग्रैंड मदर, जीएम से लिख देते हैं grandmother feeling better now, ठीक है। तो इस तरीके से आपको लिखना है। ये ध्यान रहे कि किस तरीके से हम लोग कन्वर्जन करेंगे, वर्ड बाय वर्ड आप उसमें कन्वर्ट करके देख लेना, क्योंकि एग्जामिनर जो है ऐसी छोटी छोटी गलतियां करता है। या तो आप इसमें प्रीपोजिशंस भूल जाओगे, अगर ये भूल गए तो इसका हाफ मार्क्स डिडक्ट कर लेगा, तो ऐसे मिस्टेक्स आपको नहीं करनी है। फिर उसके बाद में आता है अगला क्वेश्चन है जो कि हमारे पास में क्वेश्चन नंबर टेंथ, जिसके अंदर के फिल इन द ब्लैंक आपको गिवन है। इसमें कहा गया है कि schools instruct the student to wear full sleeved shirt during the monsoon time. अब यहां पर ये जो है इसमें क्या करा गया है कि एक स्टूडेंट को क्या दिया जा रहा है, एक स्ट्रॉन्ग, ठीक है, क्या है यहां पर आप ध्यान से देखना कि स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन दिया जा रहा है कि ऑब्लिगेशन करना मतलब कि उनको फॉलो करना है, उसको हम लोग बोलते हैं ऑब्लिगेशन। तो स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन जहां पे होता है वहां पर हम लोग यूज में लेते हैं ऑट टू। तो ये आप ध्यान रखिएगा क्योंकि इसमें कंफ्यूजन हो सकता है कि भैया ऑट टू होगा या क्या होगा, तो इसलिए ऑट टू होता है जब कभी भी एक स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन होता है उस केस के अंदर। करते हैं क्वेश्चन। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर, इसमें कहा गया है कि language is a wonderful gift give to a man. अब यहां पे आपको निकालना है कि क्या इसका एरर होगा, क्या इसका करेक्शन होगा। तो सबसे पहले मैंने क्या कहा था कि आप इसमें आइडेंटिफाई करो कि ये कौन सा टेंस है। तो इसमें कहा जा रहा है कि language is a wonderful gift given to a man. तो जब आप इसको पढ़ोगे तो आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से आप टेंस को आइडेंटिफाई करते हो। तो यहाँ पर आपको पता लगेगा कि ये कौन सा है, ये है हमारा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। अब इसे कैसे आइडेंटिफाई करोगे, क्योंकि ये एक ऐसा पॉइंट है जो कि पास्ट से चलता हुआ आ रहा है और प्रेजेंट तक आ रहा है, तो इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं, इसे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस बोलते हैं। सिंपल भाषा के अंदर समझा आपने। तो अब जो हमारा सबसे पहला पॉइंट था, याद करो वो क्या था कि हमें वर्ब को चेक करना है। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अंदर कौन सी वर्ब को यूज में लेते हैं, तो यहाँ पे आती है हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पर आप देखोगे कि language is a wonderful gift, give. अब यहाँ पर गिव कौन सी वर्ब है, ये है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और हमें कौन सी चाहिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो ये हो गया एरर। तो इसके लिए हम लोग क्या बोलेंगे, ये हो गया गिव, और इसका करेक्शन क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा गिवन, इसका करेक्शन हो गया। फिर उसके बाद में अगला पॉइंट आता है, अगला क्वेश्चन में कहा गया है कि animals does not possess this gift but they have. ठीक है, अब हमें इस सेंटेंस को ध्यान से पढ़ो। इसके अंदर कहा गया कि animals does not possess this gift but they have. तो यहां पे सबसे पहले हमारा काम क्या था कि वर्ब हमें ढूंढे। तो वर्ब यहां पर क्या इसमें कोई प्रॉब्लम है, इसकी वर्ब में कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन अब इसके हेल्पिंग वर्ब के ऊपर चलते हैं। तो इसकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो है कि एनिमल्स डज नॉट। तो यहां पे मैंने आपको बताया था कि अगर सिंगुलर सब्जेक्ट होता है तो उस केस के अंदर हम लोग डज को यूज में लेते हैं, लेकिन यहां पर एनिमल्स कैसे हैं, प्लूरल, तो इसीलिए डज यहां पर क्या हो गया, वो हो गया एरर, और इसका करेक्शन क्या हो गया, वो हो गया डू। इस तरीके से आपको देखना है। अब इसके बाद में आता है इसका थर्ड सेंटेंस, जिसमें कि हमसे कहा गया है कि their own ways of expressing themselves. ठीक है, तो अब आपको सबसे पहले इसके अंदर चेक करनी होगी वर्ब। तो भैया वर्ब इसमें एकदम से करेक्ट है। फिर उसके बाद में आपको हेल्पिंग वर्ब भी देखनी होगी, हेल्पिंग वर्ब इसमें है नहीं, तो और क्या हो सकता है। इसके बाद में आपको जाना होता है Modals के ऊपर, प्रीपोजिशंस के ऊपर, प्रोनाउंस के ऊपर भी। तो अब यहां पर जब आप इसे देखेंगे तो ये क्या है, ये है यहाँ पे आप देखोगे कि देयर है। तो अब आपको पता होना चाहिए कि देयर को कहां पे यूज में लिया जाता है और इसकी जगह पर क्या आएगा। तो अब आपको पता होना चाहिए कि their own ways of expressing themselves, तो मतलब यहां पर क्या है कि उनको बिलोंग अगर कोई चीज कर रही है तो यहां पे हम लोग जो प्रोनाउन यूज में लेते हैं उसका नाम ध्यान रखिएगा, वो होता है पॉजेसिव प्रोनाउन। ठीक है, पॉजेसिव प्रोनाउन होता है। फिर उसके बाद में आपको क्या बात इसमें ध्यान रखनी है, पॉजेसिव प्रोनाउन होता है तो देयर की जगह पे क्या आएगा आपके पास में, यहां पे आ जाएगा दियर, जो कि आपको एग्जाम में मोस्ट प्रोबेबली कि ऐसे क्वेश्चंस नहीं मिलेगा, लेकिन हम थोड़े टफ क्वेश्चंस करते ताकि आप एग्जाम के लिए एकदम से प्रिपेयर हो जाओ। फिर उसके बाद में नेक्स्ट आता है कि when a rabbit sees an enemy it runs away. तो अब यहां पर आपको देखना होगा कि सबसे पहला हमारा वही है कि हम सबसे पहले देखेंगे इसकी वर्ब। तो सबसे पहले आप इसकी वर्ब देखोगे, वर्ब आपको निकालनी आनी चाहिए कि व्हेन अ रैबिट सी, तो यहां पर क्या है, वर्ब क्या है, वो है सी, और जो हमारा सब्जेक्ट है वो कैसा है, सिंगुलर, और जो वर्ब है वो कैसी है, वो है प्लूरल, क्योंकि अगर सिंगुलर होती तो उसके साथ में सीज आता। तो इसीलिए यहां पर ध्यान रहे कि यहां पर क्या है, एरर है वो है सी, और इसका करेक्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा सीज, इसका करेक्शन हो जाएगा।
फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि into its hole and its tail which was white, ठीक है, कि ये जो पूरा स्टेटमेंट है इसके बाद में है कि into its hole and its tail which was white. तो अब यहाँ पे आपको ध्यान रहे कि अब ये जो सेंटेंस है किसमें जा रहा है, तो यहाँ पे जब आप देखोगे कि which was white and bobs up and down as it runs, तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि जो टेंस है अब इसके अंदर ये टेंस चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे जो वॉज है हेल्पिंग वर्ब में प्रॉब्लम है, जिस वजह से क्या होगा, वॉज को हम लोग किसमें कन्वर्ट कर देंगे, वो कर देंगे इज में। और फिर इसके बाद में इसके आगे वाला सेंटेंस ये है कि and another rabbit sees it and they runs too. अब देखो यहाँ पर ध्यान से मेरी बात सुनना। अब इसमें जब आप इस सेंटेंस को पढ़ोगे तो आपको आर्टिकल्स भी दिख रहे हैं, आपको वर्ब भी दिख रही है, सब कुछ दिख रहा है, लेकिन आपको सबसे पहले फोकस देखना है कि आर्टिकल क्या यहाँ पे सही यूज में लिया गया है। तो आप बोलोगे कि एन अदर रैबिट्स, तो यहाँ पर एन के सही है क्योंकि यहाँ पर ओ आ रहा है, मतलब अदर के लिए तो एन ही आएगा ना। लेकिन मैंने क्या कहा था कि अगर कोई एक स्पेसिफिक थिंग या फिर एक स्पेसिफिक ग्रुप की बात करी जाती है तो वहां पर एन नहीं आता, इसलिए यहाँ पे एन एरर है और द इसका करेक्शन हो गया, ठीक है। इस तरीके से आपको करना है। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट है कि see it and they runs too, तो अब यहां पर फिर से वही बात है कि रैबिट्स की बात करी जा रही है और यहां पर रन्स लिखा जा रहा है, तो रन्स कौन सी वर्ब है, वो है हमारे पास में सिंगुलर वर्ब है, हमें प्लूरल वर्ब यूज में लेनी होगी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वो एरर हो जाएगा, वो हो जाएगा रन्स और इसका करेक्शन हो जाएगा, वो हो जाएगा रन। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। देखो इसके अंदर सबसे पहला क्वेश्चन है, ये है फिल इन द ब्लैंक वाला क्वेश्चन है। इसके अंदर आपको जो भी फॉर्म दी हुई है उसको सही ढंग से फिल करना है इसमें। सो, अब हमारा फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है जिसके अंदर कि हमें गिवन है कि dear sir, this is with reference to the committee letter of recommendation that highlight. अब तो यहाँ पर ये जो वर्ड आपको गिवन है हाईलाइट, अब आपको इसको करेक्ट फॉर्म बताने कि इसके अंदर क्या होगा। तो सबसे पहला काम होता है कि हमें इसके अंदर आइडेंटिफाई करना होगा कि इसके अंदर टेंस कौन सा है। तो जब आप लोग इस सेंटेंस को देखोगे तो आपको पता लगेगा कि भैया इसके अंदर तो सिंपल प्रेजेंट टेंस यहाँ पर है। अब जब ये सिंपल प्रेजेंट टेंस हुआ तो अब यहां पर हमारे पास में दो चॉइसेस बनेंगी वर्ब की, ठीक है। अब जो सबसे फर्स्ट चॉइस है वो ये है कि यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो हमारी बेस फॉर्म है उसी को एज इट इज लिख देंगे, और जो दूसरा होता है इसका ये होता है कि यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो कि बेस फॉर्म होती है प्लस उसके अंदर एस होता है। अब यहाँ पे आपको एक बात ध्यान होनी चाहिए, यहाँ पर थोड़ा सा उल्टा होता है कि जब हमारा जो सब्जेक्ट है वो क्या हो, वो हो अगर प्लूरल, तो उस केस के अंदर हम लोग क्या यूज में लेते हैं, सिर्फ और सिर्फ बेस फॉर्म। लेकिन जब आप यहाँ पर देखोगे तो हमारे जो सब्जेक्ट है वो है सिंगुलर, तो यहाँ पे हमारे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा बेस फॉर्म प्लस एस। तो यहाँ पर ये सही आंसर हो जाएगा हमारा हाईलाइट्स, इसका एकदम से करेक्ट आंसर होगा। अब इसके बाद में हमारे पास में क्वेश्चन नंबर सेकंड, जिसका कि सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन होता है, हर साल ये क्वेश्चन पूछे जाता है, वो है कि एरर और करेक्शन वाला क्वेश्चन। तो ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल होता है, स्टूडेंट को इसे डर पता नहीं क्यों लगता है और गलत भी मैक्सिमम यही होता है। तो मैं आपको बताता हूँ, आपको जब भी ऐसा हो तो आप इसको कैसे करेंगे। तो सबसे फर्स्ट जो आपको इसके अंदर चेक करनी है वो करनी है इसकी हेल्पिंग वर्ब, ठीक है। अब हेल्पिंग वर्ब अगर सही है देन फिर उसके बाद में आपको इसकी चेक करनी है वर्ब, और अगर वो भी सही है तो फिर आपको यहाँ पर चेक करना होगा इसका प्रीपोजिशन, और फिर उसके बाद में भी अगर गलत है तो भैया इसका फिर क्वेश्चन ही गलत है, ऐसा ही होता है। क्योंकि मेनली क्या होता है कि इन तीन चार चीज़ों के अंदर ही एरर होते हैं, फिर उसके अलावा कुछ भी नहीं होता। तो अब हम लोग इस क्वेश्चन को देखना स्टार्ट करते हैं। अब ये क्वेश्चन है कि this delightful recipe must be keep your hunger pangs at the bay with it baked spice and oriental flavour. तो अब यहाँ पे हमें निकालना है कि इसके अंदर क्या एरर होगा। तो अब देखो यहाँ पर इसके अंदर सिंपल सा क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर आप जब इसको देखोगे तो आपको यहाँ पर दिखेगा, वो दिखेगा मस्ट। अब आपको पता होना चाहिए कि मस्ट हम लोग कहां पर यूज में लेते हैं। तो मस्ट हम लोग वहां पर यूज में लेते हैं जहां पर हमें क्या करना हो, किसी को ऑर्डर देना हो, या फिर हम लोग किसी का हमारे ना एक कंफर्म है कि भाई तुझे ये करना है, ऐसा होना ही चाहिए, तो उस केस के अंदर हम लोग क्या करते हैं, मस्ट को यूज में लेते हैं। अब देखो यहाँ पर क्या है, इस सेंटेंस के अंदर आप क्या कर रहे हो, यहाँ पर आप है ना किसी को ऑर्डर या फिर ऐसा कुछ कंपल्सरी वाली चीज नहीं कर रहे, आप यहाँ पर क्या दे रहे हो, अपना ओपिनियन दे रहे हो। तो जब कभी भी हम हमारा ओपिनियन देते हैं ना, तो उस केस के अंदर हम लोग क्या यूज में लेते हैं, मस्ट नहीं लेते, हम लोग बोलते हैं विल, कि ऐसा हो जाए। कि यहाँ पर हम लोग क्या बोल रहे हैं कि भाई तुम्हारी ये जो रेसिपी है वो तो अच्छी है, लेकिन अगर तुम ऐसा करोगे मेरे ओपिनियन में तो वो अच्छा रहेगा। तो इसीलिए हम लोग मस्ट को हटा करके यहाँ पर विल यूज में लेंगे और विल हो जाएगा इसका करेक्शन, मस्ट हो जाएगा इसके अंदर एरर। देन फिर इसके बाद में हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि होते हैं हमारे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट के अंदर। अब मेरे को इनका कंसेप्ट समझ में नहीं आता कि ये बनाया क्यों था, क्योंकि ऑनेस्टली बात है कि भाई ये सेंटेंस दिया फिर आप इसको अपने कन्वर्जेशन के अंदर लिख रहे हो, क्यों लिखना भाई, हम नहीं लिखना चाहते, पर ये नहीं समझते, हमें पढ़ने के लिए करना ही पड़ेगा बच्चों, फ्रस्ट्रेशन बहुत हो जाती है, लेकिन पढ़ना पड़ेगा। अब इसके अंदर कहा गया है कि Abhilash and Neha had a conversation with the arguments of Neha dance academy. और अब आपको रिपोर्ट करना है जो अभिलाष का क्वेश्चन है उसका, वो ये है कि is your best friend helping you in this venture, कि भैया तुम्हारा जो बेस्ट फ्रेंड है वो इस वेंचर के अंदर तुम्हारी हेल्प कर रहा है या नहीं। तो अब हम लोग स्टेप बाय स्टेप करेंगे। तो देखो ध्यान से मेरे साथ में करना, आपको हर एक चीज इसके अंदर अच्छे से समझ में आने वाली है। तो तो अब देखो यहां पर ध्यान से देखो इस क्वेश्चन के अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर क्या कर रहा है हमारा अभिलाष जो है वो क्या कर रहा है, अभिलाष क्या कर रहा है, नेहा से पूछ रहा है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, अभिलाष आस्क्ड नेहा, कि भैया उसने क्या करा, नेहा से पूछा। अब ये क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। तो यहां पर जब कभी भी क्वेश्चन स्टार्ट हो इसके अंदर ये पूछ रहा है कि क्या तुम्हारा दोस्त हेल्प करेगा, तो हम लोग इसको कैसे करेंगे, आस्क्ड नेहा दैट आएगा और फिर इसके बाद में हम लोग लिखेंगे कि इफ, या फिर हम लोग लिखेंगे वेदर। अब हमने ये क्यों लिखा है कि क्या तुम्हारा, मतलब समझ रहे हो कि क्या वो हेल्प करेगा, तो हम लोग इसके अंदर इसको स्टार्ट करेंगे इफ, यहां पर योर जो है उसको हम लोग कन्वर्ट कर देंगे हर के अंदर, ठीक है। यहां पर ये जो योर है हमने इसको कन्वर्ट किया है हर के अंदर, क्योंकि यहां पर है पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि हमें इसके अंदर पॉइंट ऑफ व्यू उसका चेंज करना होगा, इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, योर को हर के अंदर चेंज करेंगे। योर बेस्ट फ्रेंड हेल्पिंग, अब देखो यहाँ पर ये जो वर्ब है आपको इसको चेंज करना होगा, क्योंकि ये तो यहाँ पर सिंपल प्रेजेंट के अंदर, लेकिन आपको इसको कन्वर्ट करना होगा पास्ट के अंदर। तो आप लोग यहाँ पर इसको क्या करोगे, यहां पर करोगे वॉज हेल्पिंग आएगा, ठीक है। ये हमने यहां पर हेल्पिंग वर्ब लगा दी, तो क्या करें, प्रेजेंट कंटिन्यूअस को हमने किसमें कन्वर्ट कर दिया, पास्ट कंटिन्यूअस के अंदर।
फिर उसके बाद में यू इन दिस वेंचर, और यहाँ पर ये जो हमारा दिस है इसको हम लोग कन्वर्ट कर देंगे दैट के अंदर, और यहाँ पर इस तरीके से हमारा क्वेश्चन यहाँ पे खत्म होता है। देन फिर इसके बाद में हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जिसके अंदर कि हमें दिया हुआ है कि यहाँ पर भी डायलॉग हैं, दो डायलॉग दिए हुए हैं, डायलॉग बाजी बहुत ही ज़्यादा तगड़े वाली चल रही है। यहाँ पर सारा बोलती है कि why did you choose to participate in this internship program. वो पूछती है कि भाई तूने इस इंटर्नशिप प्रोग्राम में क्यों पार्टिसिपेट किया। तो वहीं पर ही जो शबनम है वो बोलती है आ I have convinced this program has an the potential to enhance my abilities. की भैया ये जो प्रोग्राम है, जैसे कि आप लोग भी करते होंगे कि यार मेरी है ना जो एबिलिटीज है उसको इससे इनहेंस मिले। अब देखो क्वेश्चन उसने क्या पूछा था, यहाँ पर जो सारा है उसका क्वेश्चन स्टार्ट होता है कि why did you choose to participate. तो अब हमने क्वेश्चन लिख लिया कि हमें इसको कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पर ध्यान से देखो क्या वाई के अंदर कोई कन्वर्जन होगा, यहाँ पर इसके अंदर कोई भी कन्वर्जन नहीं होगा। देन फिर इसके बाद में देखो डिड है। अब डिड क्या है, ये है सिंपल सा पास्ट के अंदर है, सिंपल पास्ट के अंदर है। तो अब हम लोग इसे किसके अंदर कन्वर्ट करेंगे, इसको कन्वर्ट करते हैं पास्ट परफेक्ट के अंदर। तो जब आप पास्ट परफेक्ट के अंदर कन्वर्ट करोगे तो यहाँ पर देखो शबनम है, शबनम क्या है, वो है लड़की, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर यूज में लेंगे शी, और फिर इसके बाद में यहाँ पर आ जाएगा हैड, और फिर उसके बाद में आगे क्वेश्चन एज इट इज हो जाएगा कि she had chosen to participate, ठीक है। सो, अब हमारे पास में आंसर क्या रहेगा, इसका आंसर आना चाहिए वो आना चाहिए कोई भी नहीं है, इसका आंसर ही नहीं है क्योंकि इसके अंदर वाई ही आ रहा है। तो यहाँ पर इसके अंदर करेक्शन होगा, ही की जगह पर यहाँ पर होगा वो शी, और इसीलिए इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास में सी ऑप्शन। और इसी के साथ में इस वीडियो को लाइक हो जाना चाहिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको ऐसी वीडियोस और मिलती रहे। अब इसके बाद में आता है हमारे पास में क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के अंदर हमें सिंपल सा क्या दिया हुआ है, फिल इन द ब्लैंक दिया हुआ है कि आपको इसको फिल करना है। तो अब हमारा क्वेश्चन इस तरीके से है कि a copy of plan is enclosed and फिर आपको दैट देन दिस में से बनाना होगा कि may be communicated to all the team leaders for compilation. तो अब हम लोग इसको किस तरीके से करेंगे, तो यहाँ पर देखो आप लोगों को पता होना चाहिए कि दैट हम लोग कहाँ पर काम में लेते हैं, देन हम लोग कहाँ पर काम में लेते हैं और दिस हम लोग कहाँ पर काम में लेते हैं। तो दैट हम लोग वहां पर काम में लेते हैं जहां पे कि जो ऑब्जेक्ट है वो तो हमारे पास, तो दैट हम लोग वहां पे काम में लेते हैं जहां पर कि जो ऑब्जेक्ट है जिसको कि हम लोग पॉइंट कर रहे हैं वो हमारे पास ना हो, वो थोड़ा दूर हो। जैसे कि यहाँ पर that's my friend Tom over there, तो मतलब क्या है कि हमारा जो फ्रेंड है वो हमसे थोड़ा दूर है, तो वहां पे हम लोग इसको काम में लेते हैं। और देन हम लोग वहां पर यूज में लेते हैं जहां पर कि हमें किसी टाइम को डिनोट करना हो, जैसे कि when I finished my study then I will go for playing football, या फिर जो भी आप कहो, जिसके अंदर की क्या होता है कि हम टाइम कर रहे हैं कि भैया ये हो जाएगा उसके बाद। तो यहाँ पर ये दोनों दोनों चीजें कैंसिल होती हैं, बचता है दिस। दिस को हम लोग वहां पर यूज में लेते हैं जहां पर कि जो हमारा सब्जेक्ट है वो हमारे पास में हो। तो यहां पर क्या है कि जो लेटर है वो आ चुका है और उससे हमें सर्कुलेट करना है, तो इसीलिए हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दिस, और ये इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाने वाला है।
देन फिर इसके बाद में चलते हैं हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर, जिसके अंदर कि हमसे कहा गया है कि आपको एरर और करेक्शन निकालना है। वो ये है कि the company aimed at increasing the authorities in the area frequently visited by the clients. तो अब यहाँ पर मैंने क्या कहा था, आपको सबसे फर्स्ट में जो आइडेंटिफाई करना है वो करनी है इसकी वर्ब। तो जब आप इसकी वर्ब देखोगे तो वो क्या है, वो है एम्ड। अब एम्ड के अंदर जब आप देखोगे तो यहाँ पर ये क्या है, ये कंप्लीट हो चुका है और इसके अंदर हमें क्या कहा जा रहा है कि ऐसा हो चुका है, लेकिन यहां पर करंटली। अब देखो यहां पर इसको सिंपल सा हिंदी के अंदर समझो, एम्ड का मतलब क्या होता है कि वो चाहती थी कि मतलब ऐसा क्या हो गया, ये हो गया पास्ट के अंदर कि भैया वो चाहते थे कि हमारा बच्चा अच्छा ऑफिसर बने, लेकिन वो नहीं बना, चाहते थे। लेकिन अभी यहां पर क्या है कि the company aimed at increasing the authority, तो मतलब क्या है कि यहां पर वो चाहती है, अभी भी करंट प्रोजेक्शन है, तो यहां पर हम इससे क्या करेंगे, एमिंग आएगा इसका करेक्ट आंसर। और सिंपल सा ये समझो कि यार ज्यादा अगर समझ में नहीं आई ये बात तो ये समझो कि ये क्या है, ये है पास्ट के अंदर और हमें इसको किसके अंदर, तो हमें इसको कन्वर्ट करना होगा प्रेजेंट के अंदर। ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात? तो हम इसे सिंपल सा प्रेजेंट के अंदर इसे कन्वर्ट कर देंगे। देन फिर इसके बाद में आता है हमारे पास में हमारा अगला क्वेश्चन। देन फिर इसके बाद में आता है अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, जो कि क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसके अंदर कि आपको एक एनालिटिकल रिपोर्ट दी हुई है, उसमें भी आपको एरर और करेक्शन निकालने हैं। देखा तीन क्वेश्चन आ चुके हैं, एरर और करेक्शन को अच्छे से कर लो, जिसके अंदर की टेंस, हेल्पिंग वर्ब और आपको प्रीपोजिशन का ध्यान रखना है। देन फिर इसके बाद में अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसके अंदर की आप लोगों को एक एनालिटिकल रिपोर्ट दी गई है, उसका कंक्लूजन आपको दिया हुआ है, जिसके अंदर की कह रहे हैं कि in the conclusion this study explores the associations among the short sleep pattern and overweight youngsters. कि यहाँ पर सिंपल से यंगस्टर की क्या प्रॉब्लम है, उनकी प्रॉब्लम ये है कि एक तो वो कम सोते हैं, दूसरा कि उनका ओवरवेट हो रहा है। जब कम सोओगे तो आपका ओवरवेट ही होगा, क्योंकि आप लोगों को वर्कआउट करने का टाइम नहीं मिलेगा, इसलिए ओवरवेट होगा। इसका हमारी इससे कोई भी रिलेशन नहीं है, लेकिन हमने क्या कहा था कि हमें इसको सिंपल से चेक करना है। तो इसके अंदर आप लोग देखोगे तो वर्ब सही भी सही जगह पर, लेकिन यहाँ पर जो हमारा प्रीपोजिशन है जो कि होगा यहाँ पर अमंग, वो एकदम से गलत हो गया। अब ये गलत क्यों हुआ भैया? क्योंकि अमंग हम लोग कहां पर यूज में लेते हैं, अमंग हम लोग वहां पर यूज में लेते हैं जहां पर हमारे पास में मोर देन टू, या बोल सकते हो कि मोर देन टू ऑब्जेक्ट्स हों। तो अब हम यहां पर दो बातों की थोड़ी बात कर रहे हैं, हम लोग सिंपल से किसकी बात करें, एक तो स्लीप पैटर्न की और ओवरवेट की। तो यहां पर सिंपल से क्या है, दो चीजें होती है। तो जब कभी भी दो चीजें होती है हम उसके लिए यूज में लेते हैं बिटवीन, और बी डब्ल्यू को हम लोग बोलते हैं बिटवीन। और आप लोग कमेंट करो इसकी फुल स्पेलिंग अगर आपको आती होगी, बहुत सारे स्टूडेंट इसके अंदर भी गलती कर देंगे, देखते हैं कि किस किस को इसकी फुल स्पेलिंग आती है। तो अब हमारे पास में आता है क्वेश्चन नंबर एट, जो कि आपको बहुत ही ज्यादा दिल से भावुक कर देने वाला है। तो भैया इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनना। तो अब देखो मेरा माइक भी मेरे पास में आकर के भावुक हो गया था। तो अब इसके अंदर कहा गया है कि the experience of nursing an injured bird left me.
Grateful for knowing the importance of being kind and compassionate to all the creatures. तो भैया जो भी एक जैसे कि बर्ड थी वो हर्ट हो गई थी, तो उसको नर्सिंग करके उसकी हेल्प करके जो मेरे दिल को सेटिस्फेक्शन मिला ना, वो कहीं पे भी नहीं मिल सकता। जैसे कि मेरे को आप लोगों को सेटिस्फेक्शन मिलता है, एक रात पहले आपको याद आता है कि यार कल पेपर है, फिर आते हो ऐसी वीडियोस देखते हो जिससे मज़ा आता है और जिसमें आपको नॉलेज मिलता है, तो इसीलिए सब्सक्राइब कर लेना चाहिए ना। तो अब यहाँ पे हमें क्या है, ध्यान से देखो, अब इसके अंदर क्या हो रहा है कि वो यहाँ पर क्या वो चीज़ कंटिन्यू हो रही है, उसने ना अभी भी उसको क्या वो फीलिंग आ रही है। तो जब कभी भी ऐसा हो कि जहां पर हमारी कंटिन्यूअसली फीलिंग चल रही हो, तो देखो इसके अंदर क्या है कि इसके अंदर उसको है ना अभी भी कंटिन्यूअसली फीलिंग आ रही है कि भाई मैंने अच्छा काम किया, और वो दो तीन दिन तक रहती है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये कॉन्टिन्यूअस एक्शन हो रहा है। तो जब कभी भी कॉन्टिन्यूअस एक्शन हो तो हम लोग उसके लिए क्या यूज में लेते हैं, वो यूज में लेते हैं हम लोग यहाँ पर उसके लिए लेंगे फीलिंग, इसका एकदम से करेक्ट होगा। लेकिन अब आपके डाउट आएगा कि भैया ए वाला ऑप्शन तो सही होगा, एक बार बी वाला भी बता दो, इसके अंदर हैविंग फेल्ट का मतलब क्या हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि वो काम हो चुका, ठीक है, वो काम हो चुका और उसके बाद में नया काम स्टार्ट होने वाला है, तो वहां पर हम लोग क्या यूज में लेते हैं, हैविंग फेल्ट। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है हमारे पास में क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, जिसके अंदर कि आप लोगों को कहा गया है कि आपको रिपोर्ट करना है, डायलॉग दो लोगों के बीच में है। वेंडर बोलता है it is nice to see you sir. फिर इसके बाद में कस्टमर बोलता है yes indeed, unlike the last month I have been away for quite some time this month. अब देखो यहाँ पर सिंपल सा आपको पूरा पूरा दे दिया गया है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा आपकी हेल्प करने के लिए थोड़ा सा लिख के दे दिया, वो ये है कि the vendor greeted his customer respectfully and mentioned that he was pleased to see him and the customer answered in affirmative and explained that. अब हमें ये जो सेंटेंस इसको पूरा पूरा कंप्लीट करना है। तो देखो यहाँ पे अब हम किस किस चीज को चेंज करेंगे, तो सबसे पहले जो हमारा लास्ट मंथ है ना उसको हमें कन्वर्ट करना होगा। देखो अब मैं हर एक बात आप लोगों को इसके अंदर बताने वाला हूँ। लास्ट मंथ जो है उसको हम लोग कभी भी, जैसे कि टुमारो होता है तो हम लोग उसको बोलते हैं द डे आफ्टर टुमारो, तो लास्ट मंथ है तो हम लोग इसको बोलेंगे द नहीं लगाएंगे इसके आगे, हम लोग इसको लगाएंगे प्रीवियस मंथ, ठीक है। इसके लिए हम लोग क्या लगाएंगे, प्रीवियस मंथ। और दिस को हम लोग इसके अंदर किसके अंदर कन्वर्ट करने वाले हैं, दिस को हम लोग करेंगे यहाँ पर दैट में कन्वर्ट। और इसके अलावा यहाँ पे कुछ भी नहीं है, सिंपल से हम लोग जो पास्ट में करते आए हैं, जैसे कि हैव को हम लोग किसके अंदर कन्वर्ट कर देंगे, वो कर देंगे हेड के अंदर। और इसके अलावा इसके अंदर ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो कि आपको नहीं आती है। तो कमेंट करके इसका आंसर अभी के अभी आ जाना चाहिए कि भैया इसका आंसर ये सही होगा, जो भी सही करेगा उसको मेरी तरफ से गिफ्ट जरूर से मिलने वाला है। और फिर इसके बाद में चलते हैं हम लोग नेक्स्ट की तरफ, जो क्या आता है हमारा क्वेश्चन नंबर टेंथ, और इसी के साथ में हमारी ग्रामर कंप्लीट होती है। लेकिन दो क्वेश्चन एडिशनल हैं जो कि मान लो कि आपको कोई क्वेश्चन नहीं आया तो आप लोग वो कर सकते हो। तो यहाँ पर यह है क्वेश्चन नंबर टेंथ में हमें कहा गया है कि आपको फिल इन द ब्लैंक करना है। यहाँ पर कहा गया कि congratulations change makers, the regional competition awards have been announced and our school music club won the prize, ठीक है। सो देखो अब यहाँ पर क्या हुआ है कि हमारी जो स्कूल है वो प्राइज को जीत चुकी है, मतलब कि अभी अभी ये रिसेंटली के अंदर ये इवेंट हुआ है। जब कभी भी ऐसा होता है जहां पर कि हमारा इवेंट हो चुका होता है और वो रिसेंट वाला होता है, तो उस केस के अंदर हम लोग क्या यूज में लेते हैं, वहां पर हम लोग यूज में लेते हैं हैज और हैव।
और उसके साथ में हम लोग लेते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। सो, हम लोग यहाँ पर हैज़ जो है उसको यूज़ में लेते हैं सिंगुलर के साथ में, और फिर उसके बाद में जो हमारा हैव है इसको हम लोग लेते हैं प्लूरल के साथ में। तो अब यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर क्या है, वो है सिंगुलर, तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर क्या यूज़ में लेंगे, वो लेंगे हैज़, तो यहाँ पर आ जाएगा हैज़ वॉन। तो ये हो गया इसका एकदम से करेक्ट आंसर। Then फिर इसके बाद में चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ के ऊपर, जिसके अंदर कि आप लोगों को एक पॉइंट दी हो जिसको कि कंप्लीट करना है। इसमें यह है कि the river runs through the veins, कि भैया जो रिवर है वो वेन्स के थ्रू जाती है, क्योंकि पोइट जो होता है वो हमेशा ऊट पटांगी बातें करता है। और इसके अंदर कहा गया कि the trees and mountains your name, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर आप बोलोगे will call आएगा, कॉल आएगा, हेड कॉल्ड आएगा या फिर कॉल्स आएगा। तो यहाँ पर सिंपल से देखो कि ये क्या है, ट्री है और माउंटेन है, तो ये क्या होगा, ये हो गया प्लूरल। तो प्लूरल के साथ में हम लोग क्या यूज में लेंगे, मैंने अभी अभी बताया था कि हम लोग बेस फॉर्म यूज में लेते हैं, तो इसीलिए हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कॉल। क्योंकि ये जो पोइम है, हमेशा बात याद रखना कि पोइम जो होती है वो लिखी जाती है प्रेजेंट के अंदर, तो इसीलिए हमारे पास में जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो रहने वाला है बी ऑप्शन। तो इसको लॉक कर दिया जाए। चला जाए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ होगा। इसमें हमसे कहा गया कि आप लोगों को सिंपल सा इसको कन्वर्ट करना है। अब मैं आप लोगों को इसको बताऊंगा और आप लोगों को इसका आंसर कमेंट करना होगा। देखते हैं कि कितने स्टूडेंट को ये वाली बातें अभी तक समझ में आई। लास्ट वाला क्वेश्चन एकदम से सही होना चाहिए। वो ये है कि the passengers will not reach the airport in order to avoid a fine equivalent to five percent of basic fare. तो यहां पर देखो मैंने आपको क्या समझाया था, वो समझाया था कि विल हम लोग कहां पर यूज में लेते हैं, जहां पर कि हमें ना हमारा ओपिनियन देना होता है, वहां पर कंपलसरी नहीं होता। लेकिन यहां पर क्या हो रहा है कि पैसेंजर को स्ट्रिक्ट ऑर्डर दिया जा रहा है कि भैया इसके बाद में अगर आओगे तो पांच परसेंट एडिशनल चार्ज लगेगा। तो विल हम लोग यहां पर यूज में नहीं लेंगे, तो हम लोग क्या यूज में लेंगे, यहां पर हम लोग लेंगे शुड, क्योंकि ये एक तरीके का क्या है, वो है ऑर्डर, जो कि आपको मानना ही होगा। तो इसीलिए हमारे पास में जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो रहने वाला है शुड। एरर हो गया हमारे पास में विल और इसका करेक्शन हो गया हमारे पास में शुड।